हेलो बच्चों, प्रॉब्लम 3.13 देखते हैं, चैप्टर चल रहा है कुरंट और हम लोग NCRT सॉल्ड कर रहा है, तो कुश्चन है, the number density of free electrons in a copper conductor is estimated to be this much, that is 8.5 और 10 to power 28 है, काफी बड़ी value है यह, पर मीटर क्यूब है, तो इसको कहने का यह मतलब है कि पहले यह आप assume कर लें कि एक unit dimension का एक copper का conductor है हमारे पास इस तरह का, let's say यह 1 meter हो जाएगा, तो इसके पास small n का term होगा, एक capital N divided by volume, और वही term हमको दिया हुआ है, वो है 8.5 into 10 raise to the power 28 per meter cube, ठीके बच्चों, फिर कहता है, how long does an electron takes to drift from one end of the wire of 3 meter long to the another end, कितना time लगता है, मतलब आप लोगों को इस question में न time का term बताना है, और यहां हम लोग solve कर रहे हैं इसको, ठीक है, फिर कहता है, the area of cross section is 2 into 10 to power minus 6 meter square, और कहता है current का term भी यहां पर अपन को given है, सबसे पहरे हैं यह समझ लेते हैं कि किसी भी conductor में potential difference देने की वज़़ा से field setup हो जाएगी, और एक electron आपको इस तरफ motion करता देखेगा, अगर यहां potential positive का और यहां negative का रहेगा, total length बच्चों, आप लोगों को L का term है, charge के motion की हैं तो पहले यह समझ लेजिए कि time का term पता करना है, जो कि होगा distance upon velocity और current chapter में distance मतलब conductor का length और यह हो जाएगा drift, हाना कि एक electron collision करकर के पहुंच रहा होगा, बट आपको drift velocity का term के बारे में बात करना है, फिर हम आते हैं कि हमें क्या-क्या relationship पता है, जैसे VD का term अगर given है, say I क term given है, तो बच्चे लोग जानते हैं इस चीज को, I का term होता है small n, N E A VD, और यहां से अगर में VD की respect में solve करूँगा, तो वो हो जाएगा, I divided by N E A, just substitute this term here, you will be getting L whole divided by, यहां हो जाएगा I, और उपर निकल जाएगे यह सारे term, N into E into A, okay, अब सीधा सीधा पन को solve कर देना है, L का term में बच्चों 3 meters, N का term given है 8.5 into 10 raised to the power 28, electron पर चार्ज हम जानते हैं 1.6 into 10 raised to the power minus of 19, area बच्चों given है अपन को already 2 into 10 raised to the power minus 6, whole divide by, right, स्पूरे को डिवाइट कर दूँ में, current से तो वह हो जाएगा, 3 cut, इन दोनों को cut कर दीजे, यह मिलके बनाएंगे, 8.5 into 3.2, और multiply में 19, 6, 25 होता है, तो यहाँ पर 10 to power 3 मिलेगा, और जो भी term आ रही है, seconds में आ रही होगी बच्चों, तीक है, अब मैं यहाँ solve करता हूँ, तो मुझे मिल जाएगा 27.2 into 10 raised to the power, यह हो जाएगा 3 का term, यह भी seconds में है, जिसको हम ऐसा लिख सकते थे बच्चों, 2.72 into 10 raised to the power 4 of second, यह मेरा time का term आ गया, और बच्चों, कई बढ़ प्रॉबलम में इसको minutes और hours में मांगता है, तो when you convert it, it will come down to 7 hour and 33 minutes, इतना time ले रहा है, एक electron drift कर करके, 3 meters long conductor के, चली आगे बढ़ते है, क्गर कर दो के लिए प्रॉबलम में इसकता है, तो, रहा है, और आगे रहा है, जो रहा है, तो, प्सक्वार mांगता है, जो दो, उला है, प्सक्ता है, यह रहा है।